नमस्कार, स्वागत आपका newsnasha में। लेकर आया हूं आपका अपना कार्यक्रम जब सत्य डोलता है तो ashok wankhede बोलता है। और सत्य कहां डोला? सत्य Karnataka में डोला। भारतीय जनता पार्टी जब भी जातिगत जनगणना की बात आती है तो इनको सांप सूंघ जाता है और बार बार ये कहा जाता है कि जो जाति जनगणना की बात करते हैं वो कहीं ना कहीं धर्म जाति पे देश को बांटना चाहते हैं। लेकिन Karnataka में जो अभी हंगामा हुआ है वो हंगामा, इसलिए मैं इसको हंगामा मानता हूं और बड़ी बात मानता हूं क्योंकि Karnataka के जो पोस्टर बॉय है भारतीय जनता पार्टी के बी एस येदियुरप्पा, ये पूर्व मुख्यमंत्री ही नहीं, एक आइकॉन लीडर है Karnataka के। यदि उनके गृहनगर में, उनके घर पर पथराव होता है और धारा 144 लगाने के बाद सरकार को बैकफुट पे जाना पड़ता है, ये येदियुरप्पा का ही मादमा है। ये भारतीय जनता पार्टी की कुछ पुरानी पीढ़ी है जो आज भी राजनीतिक संस्कार जिसमें है और संस्कृति है। येदियुरप्पा जी ने कहा कि जो घर पे मेरे पथराव हुआ है ये मेरे अपने भाइयों ने किया और कुछ गलत फहमी की वजह से किया, इसमें मैं कतई नहीं कहूंगा कि विपक्ष या कांग्रेस का हाथ है। पथराव किसने किया? पथराव बंजारा और भोवी समुदाय के लोगों ने किया। बंजारा और भोवी ये समुदाय जो है ये दलितों में आता है। ऐसा क्या हुआ कि इनको पथराव करना पड़ा? 24 मार्च को शेड्यूल कास्ट का जो टोटल परसेंटेज था 15% रिजर्वेशन का, उसको बढ़ा के 17 किया। तो शेड्यूल कास्ट को लगा कि चलो 15 से 17 मतलब ज्यादा अच्छा, 2% ज्यादा मिल गया। लेकिन उसके पीछे की एक नई रणनीति सामने आई। उन्होंने जो शेड्यूल कास्ट की 101 जातियां Karnataka में हैं, इन्हें 4 कैटेगरी में बांट दिया गया। एक कैटेगरी शेड्यूल कास्ट लेफ्ट, दूसरी शेड्यूल कास्ट राइट, तीसरी शेड्यूल कास्ट टचेबल और चौथी अन्य शेड्यूल कास्ट। तो 104 जातियां इन अलग-अलग समुदाय में बांटी गई और जितना जिसका तादाद है उतना उसको रिजर्वेशन दिया गया। यानी वो जो 17% है वो ऐसा बांटा गया, सबसे ज्यादा शेड्यूल कास्ट लेफ्ट में लोग आते हैं तो उस कैटेगरी को 6% रिजर्वेशन मिलेगा। शेड्यूल कास्ट राइट ये नंबर 2 पे आते हैं, इनको 5.5% मिलेगा, दशमलव पांच कम। फिर शेड्यूल कास्ट टचेबल जो है वो 4.5% का उनको रिजर्वेशन मिलेगा।
और शेड्यूल कास्ट अन्य को एक प्रतिशत। अब ये जो बंजारा और भोवी समुदाय लोग हैं, ये शेड्यूल कास्ट टचेबल में कैटेगरी में इनको इंक्लूड किया गया, जिसके वजह से उनको लगा कि जो 17 प्रतिशत परसेंटेज में हम रिजर्वेशन मिल रहे थे, वो हम हम घट के चार दशमलव पांच पे आ गए। कहीं ना कहीं हमारे समुदाय के साथ अन्याय हुआ, इसलिए वो नाखुश है। जो शेड्यूल कास्ट लेफ्ट वाले हैं उनको लगता है सत्रह में से हमको सिर्फ छह ही मिल रहा है, वो नाराज है। शेड्यूल कास्ट राइट जो सोच रहे थे कि सत्रह हमारा अधिकार है, लेकिन पांच दशमलव पांच पे ही आ गए और बाकी बचे हुए तो और ठगा हुआ महसूस कहते कि कहां सत्रह प्रतिशत और कहां एक प्रतिशत, इसलिए वहां एक आंदोलन शुरू हुआ है। येदियुरप्पा ने सही कहा कि मैं जब सत्ता में आया तो मेरे पीछे शेड्यूल कास्ट मतदाताओं का बहुत बड़ा समर्थन था। ये समर्थन कहीं ना कहीं यहां छिटकता हुआ नजर आता है। ऐसा क्या हुआ, ऐसी कौन सी रणनीति चेंज हो गई Karnataka में कि भारतीय जनता पार्टी जो जातीय जनगणना के खिलाफ है और कहती है कि जातीय जनगणना से एक नया नया बवाल शुरू होगा और जितना हमारा तादाद उतना रिजर्वेशन, यदि ये मांग निकलने गई तो फिर करे क्या? यदि उसको जस्टिफाई नहीं करते और वर्तमान में जो जन, जनगणना है उसी को लागू करना चाहते हैं, जातिगत जनगणना के लिए मना करते हैं। नीतीश कुमार ने तो अपने यहां काम शुरू कर दिया, बिहार उत्तर प्रदेश में मांग बहुत, महाराष्ट्र में मांग बहुत जोरदार पकड़ रही है, लेकिन भाजपा वाले वहां हिम्मत नहीं कर पा रहे। लेकिन जो पूरे देश में हिम्मत नहीं कर पा रहे, वो Karnataka में उन्होंने कैसा ये शेड्यूल कास्ट का अलग अलग जितना संख्या उतना रिजर्वेशन के हिसाब से चार कैटेगरी में दिया। उन्होंने आर्टिकल 341 सब सब आर्टिकल 2 के तहत संविधान की नौवीं सूची में संशोधन करने के लिए केंद्र के पास ये प्रस्ताव भेजा है। तब से यह बवाल हुआ है। Karnataka में पहले ही भारतीय जनता पार्टी के लिए बवाल कम था क्या, जो ये नया बवाल उन्होंने शुरू किया। येदियुरप्पा की मैच्योरिटी, मतलब साधुवाद येदियुरप्पा को कि उन्होंने इसमें कांग्रेसियों को गाली नहीं दी, नेहरू को गाली नहीं दी। उन्होंने कहा कि ये मेरे अपने लोग हैं, उनको मैं समझाने का प्रयास करूंगा, नहीं तो यहां आए दिन किसी के घर में दूध भी फट गया तो उसके लिए जवाहरलाल नेहरू को दोषी ठहराया जाता है। अब प्रश्न यह है कि जो ओबीसी मुस्लिम थे उनका चार प्रतिशत रिजर्वेशन निकालकर वो लिंगायत और वोकालिंगा में बांट दिया गया। लिंगायत सबसे बड़ा समाज है, येदियुरप्पा जिनके नेतृत्व करते हैं, और लिंगायत मतदान ही येदियुरप्पा को लगातार Karnataka के नेतृत्व में बनाए रखे हैं। वोकालिंगा ये हमेशा लिंगायत के खिलाफ वोट करने वाली एक समाज है, लेकिन थोड़ा है वो, लेकिन उनकी भी एकजुट और उनका भी एक वोट परसेंटेज है। एक तरफ 40% कमीशन का टैग, भ्रष्टाचार में लिप्त सरकार, पार्टी में अंदरूनी झगड़े, येदियुरप्पा की नाराजगी, ये तमाम चीजें साथ में होते हुए एंटी इनकम्बेंसी, दूसरी ओर राहुल गांधी के प्रति सिंपैथी, कांग्रेस का एकजुट होकर वहां लड़ना, राहुल गांधी के पदयात्रा में मिला हुआ अभूतपूर्व समर्थन और राहुल गांधी की सदस्यता जाने के बाद मिली उनको सहानुभूति, इस कॉकटेल का मुकाबला बीजेपी कैसे करेगी तो समय बताएगा। प्रधानमंत्री को लगता है या बीजेपी के कई नेताओं को लगता है कि नरेंद्र मोदी का चेहरा सामने रख के वो मतदाताओं को फिर एक बार लुभा सकते हैं, लेकिन यह चेहरा गुजरात में तो चल गया, लेकिन नॉर्थ ईस्ट में भी तीनों राज्यों में चुनाव हुए, उसमें मत प्रतिशत कम हुआ, सीटें कम हुई, और हिमाचल और दिल्ली में तो चला ही नहीं। क्या Karnataka में नरेंद्र मोदी का चेहरा चलेगा या विपक्ष का एक होना? ऐसी कई बातें हैं Karnataka में जिसके ऊपर बीजेपी को ध्यान देना होगा यदि सत्ता में वापस आना है तो। लेकिन Karnataka में दलित कोटे का चार कैटेगरी में बंटवारा करके और उसको ये कह के जस्टिफाई करना कि जिसकी जितनी संख्या उतना उसको रिजर्वेशन मिलना चाहिए, तो फिर ये Karnataka के दलितों तक ही सीमित क्यों? पूरे देश के ओबीसी, ट्राइबल और बाकी दलित, अन्य अति दलित के लिए क्यों नहीं? जो फॉर्मूला सही Karnataka में है वो पूरे देश में सही क्यों नहीं? ऐसी कई चीजें हैं जो बीजेपी जब कहती है कि वो जाति गाति जाति पाति के ऊपर से उठकर चुनाव लड़ना चाहती है, तो वो सत्य डोलता है। जब जातिगत जनगणना करने से मना करती है, कई कारण देते हुए, तो वो कारण Karnataka में फेल होते नजर आते हैं, तो फिर वहां सत्य डोलता है। इसलिए Ashok Wankhede बोलता है। तो येदियुरप्पा के गृहनगर में हुआ पथराव, लगी धारा 144, ये बीजेपी के लिए अच्छे संकेत नहीं। और बीजेपी का वो चेहरा भी सामने आया जो राहुल गांधी को मोदी, सभी चोर मोदी क्यों सरनेम के होते हैं, ये बोलने पे संपूर्ण देश के ओबीसी का अपमान मानते हैं। वो जेपी नड्डा, वो अमित शाह जी, वो तमाम बीजेपी के नेता इस प्रश्न का उत्तर नहीं देते कि जब नीतीश कुमार का डीएनए आप पूछ रहे थे तो क्या ओबीसी का अपमान नहीं होता? क्या नीतीश कुमार ओबीसी नहीं है? आज इतना ही, कल फिर आऊंगा किसी विषय के साथ, तब तक के लिए नमस्कार। देखते रहिएगा News Nasha।
और आप हमसे जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें यूट्यूब पर, फॉलो करें Twitter पर और लाइक करें Facebook पर। और ज्यादा जानकारी के लिए आपको टाइप करना होगा सिर्फ News Nasha।